हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स जैसा कि आपको पता है, अभी रिसेंटली शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इस ग्रुप की मीटिंग है, वो समरकंद नाम के शहर में आयोजित हुई। स्टूडेंट्स इसी मीटिंग के दौरान में एक कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई। कंट्रोवर्सी ये क्रिएट हुई कि वहाँ पे कुछ इंस्क्रिप्शंस हैं, वहाँ पे महाराजा sawai jai singh के अगेंस्ट में कुछ लिखा हुआ था, तो उसी के अगेंस्ट में यहाँ पे कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन थे महाराजा sawai jai singh और उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे मेडिवल हिस्ट्री के समय में, तो उनके बारे में आज हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें sawai jai singh की, तो sawai jai singh को जिनको महाराजा ऑफ the Amer के रूप से जाना जाता है, आमेर के महाराजा थे। इसके अलावा इनको founder of the Jaipur city, वो ही जयपुर सिटी जो राज राजस्थान की कैपिटल है और उसको पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। तो जयपुर सिटी के जो फाउंडर हैं वो महाराजा sawai jai singh हैं। इन्हीं के नाम से जो जयपुर सिटी है उनका जो नाम है वो गिरा है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें महाराजा sawai jai singh की, तो अपने समय की एक ग्रेट वॉरियर थे, एक एस्ट्रोनॉमर थे। इसके अलावा उस समय के जो सोशल एंड पॉलिटिकली जो भी इश्यूज थे उनको ग्रेट वे में अंडरस्टैंड करने वाले पर्सन थे। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें महाराजा sawai jai singh का जो नेम है, नेम क्या है, नेम के जो पहले जो सवाई जो टाइटल है वो यूज किया गया है, तो सवाई टाइटल उस समय में दिया जाता था और सवाई जो टाइटल है उसका मीनिंग होता था वन प्लस में वन क्वार्टर, वन प्लस में one quarter, that meaning that show the that person is extraordinary. एक पर्सन से एक सवा ज़्यादा है, उसका जो नॉलेज है, उसका किसी जो टॉपिक है उसको अंडरस्टैंड करने का, वो एक ग्रेट वॉरियर है। तो इनको जो सवाई टाइटल है वो उस समय में जो मुग़ल एम्परर थे औरंगजेब के द्वारा इनको जो सवाई टाइटल है वो दिया गया। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें महाराजा sawai jai singh की, तो 11 साल की उम्र में ये, ये जो सीट ऑफ the power है इन्होंने टेक ओवर किया इनके पिता की मृत्यु के बाद में। इसके अलावा स्टूडेंट्स ये बेसिकली जो राजा sawai jai singh हैं ये ग्रेट वॉरियर थे, इन्होंने काफ़ी जो बैटल्स हैं उनके अंदर में पार्टिसिपेट किया। इसके अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट इनका कंट्रीब्यूशन है कि साइंस सेक्टर के अंदर ये ग्रेट एस्ट्रोनॉमर भी थे स्टूडेंट्स। इन्होंने बहुत सारी एस्ट्रोनॉमिकल जो ऑब्जर्वेटरीज हैं उनका यहाँ पे इंडिया में इस्टेब्लिशमेंट किया। सबसे इम्पोर्टेंट बात स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें कि वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट सन डायल है, वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट सन डायल है जिसको जो स्टोन की बनी हुई है वो राजस्थान जयपुर के अंदर लोकेटेड है, तो वो इन्हीं के द्वारा बनाई गई थी महाराजा sawai jai singh के द्वारा। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि जो राजा sawai jai singh हैं, art, science, philosophy and military affairs के अंदर इनको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था। इसके अलावा स्टूडेंट्स सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये कच्छावा नाम का जो क्लैन है राजपूत, राजपूत रूलर्स के अंडर में, तो उस क्लैन से ये बिलोंग किया करते हैं। और जो ये टाइटल इनको जो सवाई नाम का जो टाइटल दिया गया, इस टाइटल को इन्होंने और इनके जो डिसेंडेंट हैं उन्होंने इसको कंटिन्यू कैप्ट रखा है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जो इनका इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन है स्टूडेंट्स, जो एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरीज हैं वो इन, इन्होंने इनको इस्टेब्लिश किया है। ये पांचों की पांचों जो ऑब्जर्वेटरी हैं जिनको Jantar एंड मंतर के नाम से जाना जाता है, जंतर मंतर जिसको यूनेस्को हेरिटेज का जो स्टेटस है वो भी दिया गया है। तो आपने जंतर मंतर का जो नाम है वो सुना होगा कि दिल्ली के अंदर जो भी प्रोटेस्ट किए जाते हैं, जो भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट में जो भी यहाँ पे एजिटेशन चलते रहते हैं, वो जंतर मंतर एक प्रोटेस्ट साइट के रूप में जिसको काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है दिल्ली के अंदर में। तो वो ही जंतर मंतर जिसके जो फाउंडर हैं महाराजा sawai jai singh हैं, इन्होंने दिल्ली के अंदर में, जयपुर के अंदर में, वाराणसी के अंदर में, उज्जैन के अंदर में और मथुरा के अंदर में जो जंतर मंतर हैं उनका इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट किया। इसके अलावा स्टूडेंट्स 1727 के समय में 18 नवंबर, 18 नवंबर नाइन, अ, 1727 को इन्होंने जो जयपुर शहर है उसकी इन्होंने स्थापना की, जयपुर शहर को इन्होंने बसाया है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स की जयपुर शहर को इस्टेब्लिश करने के बिहाइंड में क्या रीज़न था, तो स्टूडेंट्स जब इनके समय में जो पावर सेंटर हुआ करता था वो आमेर नाम का शहर हुआ करता था। तो आमेर जो है वो पहाड़ के ऊपर लोकेटेड है। एक आमेर उस समय में आपको पता है कि सिक्योरिटी के टैक्टिक्स से जो उस समय में जो फोर्ट्स जो बनाए जाते थे वो पहाड़ों के ऊपर बनाए जाते थे। तो आमेर एक पहाड़ के ऊपर लोकेटेड है, बट इनको एक विजनरी पर्सन थे महाराजा sawai jai singh, तो इन्होंने, इन्होंने एक ट्रेड सेंटर के रूप में एक सिटी को डेवलप करने का सोचा कि एक ऐसी सिटी यहाँ पे इस्टेब्लिश की जाए जिससे यहाँ पे जो ट्रेड है उसको अच्छे वे में यहाँ दूसरे के जो किंगडम्स हैं उनके साथ में किया जा सके। तो इसलिए इन्होंने जो प्लेन एरिया है, ये अगर हम बात करें कि ये कोई पहाड़ है तो यहाँ पे अगर आमेर शहर लोकेटेड है तो यहाँ पे जो जयपुर शहर है उनको इन्होंने इस्टेब्लिश किया और जयपुर को काफ़ी ज़्यादा जो प्लानिंग है उसके साथ में इस्टेब्लिश किया गया है कम्प्लीटली। अगर हम बात करें कि जयपुर शहर को जिस तरीके से इस्टेब्लिश किया गया है, ये काफ़ी ज़्यादा जो प्लानिंग है वो उसके बिहाइंड में है। अगर हम बात करें जयपुर शहर के स्टूडेंट्स, वो जयपुर शहर को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसका स्टेटस यूनेस्को के द्वारा 2019 के अंदर में दिया गया। तो ये जयपुर शहर की कहानी है जो महाराजा sawai jai singh ने इस्टेब्लिश की थी। इसके अलावा जो एस्ट्रोनॉमी, साइंस, फिलोसफी इनका काफ़ी ज़्यादा इनको इंटरेस्ट रहा है। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, ये जो जंतर मंतर है और यहीं पे लोकेटेड है वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट, अगर हम बात करें जो सन डायल है, जो पत्थर की बनी हुई जो सूर्य की जो घड़ी है वो यहाँ पे लोकेटेड है। तो स्टूडेंट्स इसको देख के लगता है कि जो महाराजा sawai jai singh हैं वो उस समय में कितने विजनरी रहे होंगे, उन्होंने किस तरीके से समय से पहले किस तरीके से एस्ट्रोनॉमी में कितना इनको इंटरेस्ट हो उस समय में रहा होगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम बात करें कि इनके जो जो किंगडम है वहाँ पे जो बेसिकली अगर हम बात करें जो बाहर के जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं उनको भी इनवाइट किया जाता था, उनसे ये कंटिन्यू डिस्कस किया करते थे। एस्ट्रोनॉमी में इनको काफ़ी इंटरेस्ट था। तो ये ही स्टूडेंट्स को अगर हम बात करें महाराजा sawai jai singh से रिलेटेड जो उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं वो रहे हैं। अगर हम बात करें कि जो इनकी बैटल्स हैं, अगर हम अगेंस्ट द मराठा हैं या भरतपुर किंगडम के अगेंस्ट में हैं, तो वो सब हमारे यूपीएससी के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के लिए इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। हमारे लिए जो इनके द्वारा जो इम्पोर्टेंट जो काम किए गए हैं, जो ऑब्जर्वेटरी, जो साइंटिफिक टेम्पर इन्होंने शो किया उस समय में, तो वो हमारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है कि किस तरीके का उनका कंट्रीब्यूशन रहा है साइंटिफिक, तो वो सब हमने देखा। आपको अगर कभी समय मिले तो आप ज़रूर विजिट कीजिए, आमेर के अंदर भी विजिट कीजिए, जंतर मंतर के अंदर भी विजिट कीजिए। तो स्टूडेंट्स इस तरीके के शॉर्ट वीडियोज़ के थ्रू हम आपसे कंटिन्यू मिलते रहेंगे। Thank you students, thank you very much.